Arallywood पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों वीडियो मिस मत कीजिएगा, वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट। थंबनेल में ही देख लिया आपने, यदि आपका Loan डिफ़ॉल्ट है या Loan Write Off हो गया है या आपका आपका किसी भी तरह की दिक्कत परेशानी है, किसी भी तरह की आपका Loan जो है रिपे नहीं कर पा रहे हैं, EMI नहीं पे कर पा रहे हैं, वीडियो को ध्यान से देखिएगा। एक बहुत इंपॉर्टेंट कमेंट आई हुई थी और ध्यान से देखिएगा, इस वीडियो में यही बात होने वाली है। Loan Moratorium के बाद यदि आप EMI पे नहीं कर पा रहे हैं, EMI पे करने में फेल हो गए हैं, एनपीए, एनपीए हो गया है, राइट ऑफ होने के कगार पर आ गया है, तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा। सभी डिफॉल्ट Loan डिफॉल्टर के लिए बहुत बड़ी बात, बहुत बड़ा, बहुत गजब का वीडियो है। वीडियो को ध्यान से देखिएगा, मिस मत करना गलती से भी। चलिए आगे बात करते हैं दोस्तों। फर्स्ट टाइम जो भी व्यक्ति फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ से चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन इधर से ऑन कर लीजिए। वीडियो को लाइक शेयर को जो पूछना कमेंट, लाइक शेयर करोगे, वीडियो को शेयर करोगे, लाइक करोगे तो ही तो हम आपको और भी कई सारी जानकारी बताएंगे। चलिए आगे बात करेंगे। नहीं लाइक मन करने का मन है तो डिसलाइक मार दो यार, कोई दिक्कत परेशानी वाली बात नहीं है Arallywood पर, ठीक है। चलिए जी, जब तक ये ओपन होता है तब तक बात करते हैं। देखिए RBI का रेजोल्यूशन फ्रेमवर्क 2.0 के तहत जो, जो भी व्यक्ति का Loan चल रहा है और जिन्होंने अप्लाई नहीं किया है, 30 सितंबर 2021 तक है, आप लोग अप्लाई कर लीजिएगा। ई सी एल जी एस के तहत, तहत भी आप 2 साल तक Moratorium ले सकते हैं बिजनेस वाले, और जिसका रिटेल Loan है वो भी अप्लाई कर सकते हैं, ले सकते हैं। जिन्होंने अप्लाई नहीं किया, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट वगैरह दी है, अप्लाई करें। चलिए आगे बात करते हैं दोस्तों, इंपॉर्टेंट वाली बात है। यहाँ पर सबसे पहले बात करेंगे, यहाँ पर देखिएगा कमेंट किसका है। कमेंट है दोस्तों यहाँ पे कमरान खान का है, कामरान खान का है। कामरान खान का कमेंट करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, आपका कमेंट बहुत लोगों को फ़ायदा देगा। देखिए ये पूछ रहा है, सर मैं राइट ऑफ हूँ, यानी इसका Loan क्या हो गया, इसका कोई Loan चल रहा है वो राइट ऑफ हो गया है, राइट ऑफ हूँ। अगर मैं बिल जमा करूँ तो सिबिल अच्छा होगा। इसका बिल का बात कर रहा है यहाँ पे, इसका मतलब इसका Credit Card है, ठीक है जी, ठीक है, बिल का बात कर रहा है, इसका मतलब इसका इसके पास Credit Card है जिसका इन्होंने काफ़ी लंबे समय तक पे नहीं किया, जिसके बाद ये, ये इनका कम से कम जो है 3 साल तक इन्होंने लगता है पे नहीं किया है, इस, इस वजह से इसका जो है Loan का Credit Card कहाँ चला गया, डिफ़ॉल्ट में चला गया। चलो खैर आगे वो बाद की बात है, आगे बात करते हैं। मेन मुद्दे वाली बात क्या है, ये बात क्या। देखिए सर मैं राइट ऑफ हूँ, अगर बिल जमा करूँ तो सिबिल अच्छा होगा या नहीं। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चाहे आपका Loan हो, Credit Card हो, और यदि आपने लंबे समय तक इसका भुगतान नहीं किया है, पे नहीं किया है, तो बैंक जो है आपके, आपका जो Loan Credit Card है वो अपने जो Loan बुक है उससे निकाल कर वो उसको बट्टे खाते में डाल, कबाड़े में डाल, एक तरह से समझ लीजिए उसको बट्टे खाते से निका-, बट्टे खाते में डाल देती है अपने Loan बुक से निकाल के, ठीक है जी। यानी वो अपने प्रॉफिट में अभी फ़िलहाल शामिल नहीं करेगा क्योंकि आपका Loan या Credit Card है उसको हटा दिया आपने Loan बुक से, ठीक है। तो अब, अब क्या होगा, जब आप इसका, आप जैसे बोल रहे हो कमरान, जो आपका Loan Write Off, अगर बिल जमा करो, क्या बोला आपने, अगर यानी इफ़, यानी आप बिल पे करते हो तो क्या आपका सिबिल अच्छा होगा। इसका आंसर है दोस्तों, यदि आप ध्यान से सुनना यहाँ पर जो मैं बात बताऊं, यदि आपने आज दोस्तों कितने तारीख है, आज है 12 सितंबर 2021 है, ठीक है जी। यानी आज सपोज को एग्जांपल लो, आज आपने 12 सितंबर को बिल पे कर दिया, ठीक है, एक एग्जांपल लो 12 सितंबर को पे कर दिया, इसके अगले 3 से 6 महीने, 3 टू 6 मंथ के बाद जो है एटलीस्ट 3 मंथ के अन, के, 3 मंथ के, के बाद जो है आपका इम्प्रूवमेंट दिखने लगेगा, ठीक है। ध्यान से सुनिएगा, आपका सिबिल जो है इम्प्रूव होने लगेगा, इम्प्रूव ग्रेजुअली इम्प्रूव क्या होगा, धीरे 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 करके इम्प्रूव होने लगेगा और आपका सिबिल जो है छः महीने के बाद जो है काफ़ी अच्छा हो जाएगा, ठीक है। यानी तीन महीने के बाद जो है इफेक्ट दिखने लगेगा। इसका आंसर क्या हुआ? इसका आंसर ये हुआ दोस्तों, जो Loan Write Off होने के बाद भी यदि आप पूरा का पूरा आउटस्टैंडिंग पे करते हैं बैंक से बात करने के बाद विदाउट एनी सेटलमेंट, ध्यान रखना, याद रखिए कंडीशन इधर लगा, स्टार मार्क लगा हुआ है, विदाउट एनी सेटलमेंट, बिना किसी सेटलमेंट का, बिना किसी मोल भाव का, बिना किसी समझौते का यदि आप बैंक से बात करके उसका जितना भी आउटस्टैंडिंग है उसको पे करते हैं तो आपका सिबिल जो है सिक्स मंथ के बाद जो है अच्छा हो जाएगा और बैंक आपका जो डूबा हुआ Loan था, Credit Card था, उसको अपनी प्रॉफिट बुक में, में मार्क कर लेगी और आपका सिबिल से एंट्री जो है राइट ऑफ हट जाएगा और फिर आपको धीरे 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 करके आप कोई एक सिक्योर्ड Credit Card ले लेना, एफडी वगैरह पे ले लेना और आपकी सिबिल जो है और काफ़ी मस्त हो जाएगा। फिर कुछ दिन के बाद आपको अच्छे अच्छे ऑफर आने लगेंगे, ठीक है जी। लेकिन आपका इंटेंशन यहाँ पर जैसे बताया, आपका इंटेंशन काफ़ी क्लियर लग रहा है, जो Loan देने का है तो आप दे, Credit Card देने का है तो ले लीजिएगा, उसको सही कर लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर क्या निकला इसका? इसका आंसर निकला दोस्तों यस, आपका सिबिल जो है इंप्रूव होगा, हंड्रेड परसेंट होगा और तीन से छः महीने का टाइम लगेगा मिनिमम, मिनिमम तीन, तीन महीने का है और छः महीने में आपका इंप्रूवमेंट दिखने लगेगा, ठीक है। तो ऐसा नहीं जो आपने किया और तुरंत फिर कोई अनसिक्योर्ड Credit Card या Loan के लिए अप्लाई, ऐसा बिल-, बिल्कुल भी मत कीजिएगा। अधिक जानकारी के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हम लोग का व्हाट्सअप नंबर दिया, व्हाट्सअप कीजिए और पूरा का पूरा जानकारी मिलेगी। इसी के साथ वीडियो फिनिश।